तो रोज़ रोज़ दाल और सब्ज़ी एक ही तरीके की खा के हम सभी बोर हो जाते हैं। इसीलिए आज मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनिक और ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप एक बार देख लेंगे ना तो अपने आप को रोक नहीं पाएंगी, तुरंत जाएंगे और इसे ट्राई करेंगे। तो पिछले वीडियो के बेस्ट कमेंट का नाम है हिना शाह। तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों कढ़ाई में हमें लेना है मूंगफली का तेल, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें मैंने डाला है राई, जीरा, दो से तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे और दो से तीन चुटकी हम डालेंगे हींग। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ये डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। अब हमें राई को पहले अच्छे से चटकने देना है, उसके बाद डालेंगे हम एक प्याज। तो प्याज मैंने बड़ी और बिल्कुल बारीक काट कर डाली है। इसे हमें ब्राउन होने तक भूनना है। तो ये देखिए ये ब्राउन हो चुकी है। अब डालेंगे छः टमाटर, जिसे मैंने बिल्कुल बारीक काटा है। हमें इसे पीसना नहीं है, बस काट कर डालना है। अब इसमें डालेंगे हम सूखे मसाले। तो मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, साथ ही लहसुन अदरक का पेस्ट और नमक। नमक आपको अभी ही डालना है, इससे टमाटर बहुत जल्दी पक जाते हैं और इसी के मॉइस्चर में हमें टमाटर को अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे मिक्स करेंगे आप देखिए इसमें से मॉइस्चर रिलीज़ होने लगा है। अब हमें इसे धीमी आंच पर ढककर पकाना है ताकि टमाटर जल्दी गल जाए, जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और इसकी एक स्मूथ ग्रेवी बने। तो इसे हमने धीमे आंच पर पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है, तब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया है वन फोर्थ कप बेसन, इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ ना रहे। आज की रेसिपी बहुत सिंपल है लेकिन यूनिक भी उतनी ही ज़्यादा है जो आपने पहले कभी नहीं देखी है। तो चलिए इसे एक साइड रख देते हैं और जो हमने टमाटर भुनने के लिए रखे थे उसे भी देख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों टमाटर काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं, लेकिन इसमें अभी काफ़ी मॉइस्चर है। तो हमें इसे ड्राई होने तक लगभग छः से सात मिनट अच्छे से भुनना है। जितने अच्छे से हम इसे भूनेंगे ये रेसिपी उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो ये देखिए टमाटर इतने अच्छे से मैश हो चुके हैं कि वो इसमें बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं कि इसमें मतलब हमने टमाटर काट के डाले हैं। अब दोस्तों हमें डालना है डेढ़ से दो ग्लास पानी और इसे पहले मिक्स कर लेना है ताकि जो ग्रेवी है वो पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया। तो बारीक काट कर हरा धनिया डालेंगे और जो हमने बेसन घोल कर रखा था ना वो इसमें डालना है, लेकिन जैसे ही आप डालें तुरंत इसे मिक्स करना है वरना इसमें लम्स हो जाएंगे।
तो जैसे ही बेसन इसमें घुलेगा, मिक्स होगा, वैसे वैसे ये जो हमारी ग्रेवी है गाढ़ी होने लगेगी और इसमें टमाटर का एक बहुत अच्छा खट्टापन भी आता है। तो हमें अब बेसन को अच्छे से पकाना है। तो धीमे धीमे आंच पर इसे लगातार चलाते हुए आपको 8 से 10 मिनट के लिए पकाना है। इससे ये हमारी टमाटर की कढ़ी बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन इसमें अभी हमें tadka भी लगाना है। तो अच्छे से पक जाने के बाद ये काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो चलिए अब हम tadka लगाते हैं। तो तड़के के लिए हमने लिया है तेल, इसमें डालेंगे थोड़ा सा राई, लहसुन की कलियाँ। मैंने बिल्कुल बारीक काट कर लहसुन की कलियाँ डाली है। लहसुन को अच्छे से ब्राउन कर लेना है और फिर डालेंगे तीन हरी मिर्च और इसी के साथ करी पत्ता। अब इस तड़के को हमें टमाटर के कड़ी के ऊपर डाल देना है। इससे इसका जो फ्लेवर है काफ़ी बढ़ जाता है और ये सिंपल लगने वाली रेसिपी में चार चांद लग जाएंगी। बहुत ही क्रीमी, बहुत ही टेस्टी, हल्की खट्टी तीखी ज़बरदस्त रेसिपी है। लेकिन इसके साथ हम एक रेसिपी शेयर कर रहे हैं जो बहुत ही शानदार पुलाव की है। तो पुलाव भी आप ज़रूर देखिए कैसे बन रहा है। तो पुलाव बनाने के लिए हमने लिया है कुकर, इसमें डालेंगे हम देसी घी। दोस्तों जब भी आप पुलाव बनाते हैं ना, उसमें देसी घी ही डाला करें ताकि आपका पुलाव खिला खिला बनता है। इसमें हमें कुछ खड़े मसाले डाले हैं और इसी के साथ डालेंगे तेज़ पत्ता। इसे अच्छे से भून लेना है और फिर हम इसमें ऐड करेंगे काजू, क्योंकि ये जो पुलाव है काफ़ी डिलीशियस है, सिंपल लगता है लेकिन इतना मज़ेदार है कि आप जब इसे बनाएंगे ना, आप इसे बार-बार बनाएंगे। प्याज डालकर हमें थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है। इसके बाद डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, ये ज़रूर डालिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पुलाव के अंदर। और इसे भी भून लेने के बाद हमें डालना है चावल। तो मैंने बासमती लॉन्ग ग्रेन राइस लिए हैं, जैसे मैंने धोकर डाल दिया है। और अब डालेंगे हल्दी पाउडर और इसे अच्छे से भूनना है। दोस्तों बहुत सारे लोगों की शिकायत होती है कि पुलाव जब कुकर में बनता है तो स्टिकी बनता है और उसके चावल टूट जाते हैं। तो अगर आप घी डालकर उस चावल को घी में भूनते हैं ना, तो उसमें एक अच्छा कोटिंग आ जाती है, फैट की जो कोटिंग होती है उससे हमारे पुलाव बहुत अच्छे बनते हैं और चावल का एक एक दाना खिला खिला रहता है। अब इसमें हमने मटर, पानी और सैफरन वाला दूध डाला है, जिससे ये पुलाव में काफ़ी रिचनेस आएगी। स्वाद अनुसार नमक डालना है, मिक्स करना है और इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ढककर पकाना है। जैसे पाँच मिनट हो जाए हमें ढक्कन खोल लेना है और इसे फिर से मिक्स करना है और फिर इसका ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर हमें दो सीटी लगाना है। दोस्तों यहाँ पर जो राइस थे वो हमने बिल्कुल भी भिगो कर नहीं रखे थे, धोकर ही सीधा डाले थे। और जैसे इसमें हाई फ्लेम पर दो सीटी आ जाए, हमें गैस की फ्लेम बंद करके बस इसका प्रेशर डाउन होने तक वेट करना है।
ये देखिए दोस्तों, अच्छे से मतलब प्रेशर डाउन हो जाए तब हमें खोलना है और पुलाव परफेक्ट पका है। ये चेक करने के लिए आपको ये ट्रिक इस्तेमाल करनी है। स्पून के पीछे साइड से आपको चेक करना है, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। और जैसे वो ड्राई निकले आपको हल्के हल्के हाथों से चम्मच डालकर इसे पलटना है। लेकिन इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद आप जब निकालेंगे तो चावल का एक एक दाना खिला खिला और परफेक्ट निकलेगा। तो आप देख सकते हैं कितना शानदार ये येलो matar pulao बना है, जिसमें काजू का और सारे मसालों का बहुत अच्छा फ्लेवर है। इसी के साथ हमने ये टमाटर की कढ़ी परोसी है, तो इसे इस गर्मी में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पक्का बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।